Next chapter की शुरुआत करते हैं। My name is Ritesh, Ritesh Dahiya. अगला आपका चैप्टर है जिसको हम कहते हैं ट्रांसमिशन ऑफ हीट। Now NEET के हिसाब से एक सवाल इसका ट्रांसमिशन ऑफ हीट का आ जाता है। यूजुअली इस चैप्टर में हम बहुत ज़्यादा परेशान नहीं करते हैं, पिछले दो तीन साल से देखेंगे तो हम यहाँ पे सिर्फ आपसे कुछ यूनिट और डायमेंशन ही पूछ रहे हैं चीज़ों की, बट फिर भी ये चैप्टर आपको आना चाहिए। So let's begin. Uh, सबसे पहले हम बात करते हैं आपके हीट की। तो heat energy transfer from a body, जो आपकी हायर बॉडी हायर टेम्परेचर जिसका है उस बॉडी से आपकी हमेशा लोअर टेम्परेचर पे हीट ट्रांसफ़र होती है। ट्रांसफ़र ऑफ हीट एक बॉडी से दूसरे बॉडी में जाने का जो आपका फिनोमिना है वो फिनोमिना आपके uh, तीन अलग अलग प्रोसेस है जिनकी हम यहाँ बात करेंगे, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन। इन तीनों में से किसी भी एक तरीके से बॉडी आपकी एक हॉट बॉडी से जिस दूसरे का टेम्परेचर कम है उसमें ट्रांसफ़र हो सकती है। तीनों को डिटेल में देखते हैं। कंडक्शन हम कहते हैं heat flows from hot end to the cold end. यहाँ पे कंडक्शन के लिए ध्यान रखना आपको कनेक्टिविटी चाहिए, दो बॉडीज आपस में कनेक्टेड होंगी तो आपका कंडक्शन का फिनोमिना होएगा। कन्वेक्शन में मॉलिक्यूल्स एक्चुअली अपनी हीट लेके दूसरे कोल्डर प्लेस तक जाते हैं और रेडिएशन के लिए आपको कनेक्टिविटी दोनों के बीच में नहीं चाहिए। तो सिर्फ फॉर एग्जांपल अगर आपकी मान लो सामने अंगीठी या दो आग जल रही है, बॉन फायर करके आप बैठे हुए हैं, उसके अगर आप टच करेंगे तो वहाँ से आपकी बॉडी में फिर उसका हीट का ट्रांसफ़र होएगा। अगर वहाँ से एयर पार्टिकल आपके गर्म हवा होके वहाँ से आप तक आ रही है वो कन्वेक्शन मेथड हुआ, और आप दूर बैठे हुए वहाँ से फिर भी आपको हीट महसूस हो रही है, उसका रीज़न आपका रेडिएशन होएगा। ये दोनों तीनों के बीच में ब्रॉडली फर्क है। Now particles of the medium simply oscillate but they do not leave their place. Medium जो है वो आपका नेसेसरी है और ये प्रोसेस आपका स्लो प्रोसेस है। Path of heat may be zigzag, conduction takes place. ये आपका जो कंडक्शन का मेथड है ये आपका सॉलिड में ही होता है। Temperature of the medium increases through which heat flow. Conduction is a process which is possible in all states of matter. Again conduction जो है आपका टचिंग टचिंग की जब हम बात कर रहे हैं ये आपका तीनों मीडियम में पॉसिबल है, और सॉलिड्स में इन सॉलिड सॉलिड में ओनली कंडक्शन होता है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। कंडक्शन आपका बाकी सब जगह भी पॉसिबल है लेकिन सॉलिड्स में सिर्फ कंडक्शन होएगा। नेक्स्ट बात करते हैं आपके कन्वेक्शन की। ईच पार्टिकल जिस तरह से आप जब चाय बनाते हैं या पानी गर्म करते हैं तो इस मेथड से आपकी पानी का टेम्परेचर इंक्रीज होता है कि जब आपने नीचे गैस जला रखी है तो नीचे सरफेस से जो टचिंग वाटर है वो गर्म होके ऊपर मूव करता है। कभी आपने इमर्शन रॉड अगर बाल्टी में डाल के पानी गर्म किया हो तो उसके बाद आपको ऐसी ऐसी वेव्स दिखाई देती हैं, वो आपका हॉट मॉलिक्यूल्स हैं वाटर के, वो हीट लेके कोल्डर प्लेसेस पे आ रहे हैं, उनकी जगह फिर ठंडे मॉलिक्यूल लेते हैं और इस वजह से आपका वहाँ पे पानी गर्म होता है। Right. Each particle absorbing heat is mobile, तो आपके मोबाइल का मतलब ये है कि वो यहाँ पे मूव करते हैं। यहाँ पे मीडियम नेसेसरी है, it is also slow process, path आपका जिगजैग या कर्व्ड हो सकता है। It takes place in fluid. This process, in this process also the temperature of medium increases.
Now radiation, heat flows without any intervening medium in the form of electromagnetic waves. Medium आपके रेडिएशन के लिए ज़रूरी नहीं है। तो सूरज की रोशनी जब हमें यहाँ पे मिल रही है उसका रीज़न है कि सूरज की रोशनी यहाँ तक पहुँची रेडिएशन वाले मेथड से, रास्ते में कोई मीडियम नहीं भी है तो भी हमें सूरज की गर्मियाँ महसूस होती है। It is a very fast process, path हमेशा स्ट्रेट लाइन होएगा। रेडिएशन टेक्स प्लेस ये आपका गैसियस और transparent media, there is no change of temperature of the medium. और अब इनको तीनों मेथड जो अपने इनको डिटेल में देखते हैं, ठीक है। टेम्परेचर ग्रेडियंट यहाँ पे एक चीज़ हम डिफाइन करते हैं, वो कहते हैं rate of change of temperature with distance between two surface, that is called आपका टेम्परेचर ग्रेडियंट। तो टेम्परेचर ग्रेडियंट कहते हैं हम इसको if the temperature of the two isothermal surfaces be theta and delta minus theta, delta minus delta theta and the perpendicular distance between them be delta x, तो यहाँ पे जो हम अपना टेम्परेचर ग्रेडियंट कहते हैं उसको आप लिखेंगे दोनों के बीच का टेम्परेचर डिफरेंस डिवाइडेड बाय उनकी लेंथ, ये आपका टेम्परेचर ग्रेडियंट होएगा। अब यहाँ पे अब इसकी यूनिट डिफाइन करते हैं, आपका टेम्परेचर डिवाइडेड बाय आपका लेंथ जो है वो आपकी यूनिट हो जाएगी, टेम्परेचर आपका केल्विन में, यूनिट यहाँ पे लेंथ की हो जाएगी मीटर, तो केल्विन पर मीटर ये आपके इसके यूनिट हो जाएगी। डायमेंशन ध्यान रखना एल माइनस और थीटा, थीटा हम यहाँ पे के टेम्परेचर के लिए यूज़ कर रहे हैं। ये आपकी इसकी टेम्परेचर ग्रेडियंट की वैल्यू हो गई कि आपका टेम्परेचर लेंथ के साथ कैसे चेंज हो रहा है, उसको आप टेम्परेचर ग्रेडियंट कहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी की, इसको ध्यान रखना बड़ा इंपॉर्टेंट सा वही है। Coefficient of thermal conductivity, if L be the length of the rod, A is the area of cross section, theta 1 theta 2 आपके टेम्परेचर है, then amount of heat flowing from one faces one face to the other face in time t। यहाँ पे हम कहते हैं आपके कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी है, इसको हम कैसे डिफाइन करते हैं, हम कहते हैं हीट जो है आपकी वो प्रोपोर्शनल होगी आपके एरिया के, वो प्रोपोर्शनल होगी आपके टेम्परेचर के डिफरेंस के, वो प्रोपोर्शनल होगी आपके इन्वर्सली लेंथ के, वो और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी आपके टाइम के। और यहाँ पे एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हम के डाल देते हैं, उसको हम यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी कहते हैं। तो आपकी रॉड है, यहाँ पे मान लीजिए 100 डिग्री टेम्परेचर या 0 डिग्री फॉर एग्जांपल, यहाँ से उनको आपने रॉड से कनेक्ट कर रखा है, तो आपकी कितनी हीट फ्लो करेगी वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि रॉड का एरिया कितना है। अगर रॉड पतली सी वायर है या फिर मोटा सा पाइप है तो आपका हीट का फ्लो उस पर डायरेक्टली डिपेंड करेगा। इन्वर्सली डिपेंड करेगा कि रॉड आपकी 1 मीटर की है या 1 किलोमीटर की रॉड है। अगर 1 किलोमीटर दूर है तो आपकी हीट का फ्लो जो टोटल हीट ट्रेवल करेगी वो आपका लेंथ के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। अगेन डिपेंड करेगा टेम्परेचर के डिफरेंस पे। टेम्परेचर का डिफरेंस 100 और 0 है या फिर 100 और 90 है, हीट की जो वैल्यू यहाँ से वहाँ ट्रैवल करेगी या जो फ्लो करेगी उसकी वैल्यू अलग होएगी। सेम आपका ये प्रोपोर्शनलिटी में ये आपका टाइम है कि आप कितनी देर उसको यहाँ पे कनेक्ट किए हुए हैं, तो वो आपकी टोटल हीट फ्लो की वैल्यू बताएगा।
इन सब की प्रोपोर्शनैलिटी के बाद ये के अपना प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आ जाता है। K is the coefficient of thermal conductivity, material of the rod. Again ये आपकी मटेरियल की प्रॉपर्टी है। It is the measure of the ability of the substance to conduct heat through it. ये आपके मटेरियल की प्रॉपर्टी है, कितनी वो हीट अपने अंदर अलाउ करता है। जिस प्रकार हमने रेजिस्टेंस की बात की थी या कंडक्टेंस की बात की थी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की, वही सेम बात यहाँ पे थर्मल कंडक्टिविटी की हो रही है। नाउ यहाँ पे हम कहते हैं thunder thermal conductivity of a material is the amount of heat flowing per second during, ये उसी का वो आ जाएगा। और इसके यूनिट ध्यान रखना। और आपसे 2018 या 19 में डायरेक्ट आपसे सिर्फ ये सवाल पूछ लिया था कि के के डायमेंशंस बताओ। आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए और आपको उसके डायमेंशन उसके बेसिस पे या तो ये याद हो या फिर निकालने आने चाहिए। ये आपकी थर्मल कंडक्टिविटी है। Magnitude of K depends only on the nature of the material, तो आपके नेचर ऑफ मटेरियल पे ही आपका डिपेंड करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं थर्मल कंडक्टिविटी का जो आपका relation between temperature gradient and thermal conductivity, इन दोनों के बीच में क्या रिश्तेदारी है इसको समझते हैं। हम कहते हैं D Q by D T जो है आपका that is equal to K A आपका D theta by D D X. ये आपका टेम्परेचर ग्रेडियंट है कि लेंथ के साथ कैसे आपका टेम्परेचर चेंज हो रहा है, ये आपका हीट का फ्लो है टाइम के साथ वो कैसे फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कहते हैं कि if D Q by D T is equal to constant then temperature gradient जो है वो प्रोपोर्शनल होगा वन बाय के के। Temperature difference between the hot end and the cold end in a steady state is inversely proportional to K. In this uh, case of good conductor, uh, like in this in case of good conductor uh, of temperature, uh, cold end will be very near to the hot end. The ideal conductor, uh, अगर आप आइडियल कंडक्टर की बात करेंगे तो K की वैल्यू आपकी इन्फानाइट हो जाएगी। टेम्परेचर डिफरेंस uh, आपके स्टेडी स्टेट में जो बात करेंगे, अगर ये वाला सिनेरियो है तो स्टेडी स्टेट में टेम्परेचर डिफरेंस आपका जीरो हो जाएगा, ये और ये जो है दोनों का सेम टेम्परेचर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ हम बात कर रहे हैं कि आपने ज़ीरो सौ की दो कंटेनर थे, इसमें अब आपने उबलता पानी रखा है, इसमें बर्फ़ रखी है और एक रॉड से कनेक्ट किया है। जब स्टेडी स्टेट अचीव हो जाएगी उसके उस दौरान इसका टेम्परेचर इसका टेम्परेचर दोनों बराबर हो जाएंगे। और ये वाला सिनेरियो हमने बात की हुई है आपने कैलोरीमेट्री के चैप्टर में कि आपने दो चीज़ों को मिक्स किया है, फाइनल टेम्परेचर क्या होगा। वहाँ पे हमने एम एस डेल्टा टी या एम एल करके वो सारी कहानी की हुई है। यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ हीट फ्लो की बात कर रहे हैं कि इसका टेम्परेचर फिक्स, इसका फिक्स, अब बताओ कितना हीट फ्लो करेगा। यहाँ पे ये अपना सिनेरियो है, ठीक है। चलो मूविंग फॉरवर्ड, यहाँ पे हम कहते हैं आपका एक ये विल्डमैन फ्रेंच लॉ है। At a given temperature T the ratio of thermal conductivity to electrical conductivity is constant. तो ये लॉ कहता है कि आपकी जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है और आपका थर्मल कंडक्टिविटी है उसका एक टेम्परेचर पे रेशियो कांस्टेंट होएगा। सो, यहाँ पे आ, इसका मतलब ये है कि which is a substance which is a good conductor of heat is also good conductor of electricity, ठीक है। तो मोस्टली आपको सब्सटेंस ऐसे मिलेंगे जो आपके गुड कंडक्टर अगर हीट के हैं वही गुड कंडक्टर आपके आपके इलेक्ट्रिसिटी के भी गुड कंडक्टर होंगे। But there are some exception, I think mica is one of them. Mica is exception to the above law. Now आगे uh, वो करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे थर्मल रेजिस्टेंस की। Thermal resistance of a body is a measure of its opposition to the flow of heat. तो जैसे हमने वहाँ पे इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस वो पढ़ा था, जिसको हम कहते हैं अवरोध या रुकावट, जो आपका मटेरियल प्रोड्यूस करता है वाइल करंट आपका फ्लो कर रहा है। सेम टर्म में हम यहाँ बात करते हैं कि आपका जब हीट फ्लो कर रही है तो आपका मटेरियल जो है वो कितना आपका रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है, that is called thermal resistance. It is defined as ratio of temperature difference to the heat current. Now temperature difference ये जो हो गया आपका uh, दोनों uh, दोनों जो हीट फ्लो कर रही है theta one minus theta two हो गया। हीट करंट आपका हो गया एच, उसको आप लिखते हैं क्यू बाई टी। क्यू आपकी टोटल हीट है और टी आपका टाइम है। सिमिलर वे वहाँ पे बात कर सकते थे जहाँ हमने लिखा था total charge per unit time, तो यहाँ पे चार्ज की बजाय हम यहाँ पे क्यू हीट के लिए यूज़ कर रहे हैं। uh, तो आपका जो आर रेजिस्टेंस हो गया, ये आपकी वैल्यू हो गई, इसको ध्यान रखना। और इसी को आप एल बाई के ए की टर्म में भी uh, इस्तेमाल करते हैं। इसकी यूनिट आ जाएगी degree centigrade multiplied by second divided by kelvin, ये आपकी यूनिट हो जाएगी और ये आपके डायमेंशन है, इस डायमेंशन को ध्यान रखना। नाउ अगर हम यहाँ पे इलेक्ट्रिकल कंडक्शन और थर्मल कंडक्शन को कंपेयर करें, just to give you a feel of it, तो यहाँ पे जो आपने करंट लिखा था जिसको आपने कहा था D Q by D T, वही करंट यहाँ पे आपको एच से डिनोट कर रहे हैं, वो यहाँ पे D Q by D T heat का फ्लो हो जाएगा। रिलेशन बिटवीन करंट और पोटेंशियल की जो हमने बात की थी, आपका I is equal to delta V by R था, यहाँ पे आपका डेल्टा टी बाई आर है। यहाँ पे हमने कहा था इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस है, उसको हमने लिखा था रो एल बाई ए, और यहाँ पे उसको लिखते हैं R will be equal to L by K A. तो आपकी जो कंडक्टिविटी है, तो रो आपका रेजिस्टिविटी थी और ये आपका सिग्मा यहाँ पे कंडक्टिविटी थी। तो यहाँ देखोगे ये आपका सिग्मा नीचे कंडक्शन था, ऐसे यहाँ पे के आपका यहाँ पे कंडक्शन है, ठीक है। So this is how it will be. Now moving forward, हम यहाँ पे ऑलराइट, सो यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ पे कॉम्बिनेशन ऑफ कंडक्टर्स की, तो जैसे वहाँ आपने रेजिस्टेंस सीरीज और पैरेलल में लगाए थे, सिमिलरली यहाँ पे हम रेजिस्टेंस को सीरीज और पैरेलल में लगाते हैं। तो अगर आपका सीरीज कॉम्बिनेशन है कि आपने K one, K two, K three ये आपके अलग अलग मटेरियल है जिनको आपने सीरीज में लगा हुआ है, और यहाँ आपका टेम्परेचर हाई है, वहाँ आपका लो है, और यहाँ से वहाँ हीट फ्लो कर रहा है, तो हीट जो होएगा आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, जैसे वहाँ पे हमने लिखा था R one R two series में, सिमिलरली यहाँ पे आप लिखेंगे R will be equal to R one R two, और ये रिजल्ट आप ध्यान रखना है कि के इक्विवेलेंट जो आएगा उसको आप लिखोगे L one plus L two plus L three divided by K by L one K by L two, ये आपका आ, ये आपका कंडक्टिविटी आ जाएगी। टेम्परेचर इंटरफेरेंस, अगर आपके ये पूछा जाए कि यहाँ पे कहीं पे आ, बीच में टेम्परेचर किसी भी इंटरफेस पे टेम्परेचर क्या आएगा, उसके लिए आप ये वाला फॉर्मूला याद कर सकते हैं। ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना।
नाउ अब अगर बात करें आपके पैरेलल कॉम्बिनेशन की, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन हमने करंट इलेक्ट्रिसिटी में जब पढ़ा था तो हमने कहा था कि one by R equivalent will be equal to one by R one plus one by R two, same value आप यहाँ पे यूज़ करते हैं। हीट करंट जो होएगा, हीट करंट आप लिखेंगे H will be equal to H one plus H two, इसकी वैल्यू होगी। सेम वही कहानी थी कि आपका एक करंट आ रहा है वो अगर चार ब्रांचेज में डिवाइड हो रहा है तो I will be equal to I one plus I two plus I three, same हम यहाँ पे हीट करंट की बात कर रहे हैं। के इक्वलेंट अगेन ये रिजल्ट आपको ध्यान रखना है, will be equal to K one A one plus K two A two K three A three divided by सबका एरिया। नाउ यहाँ पे हम ये अज्यूम करते हैं अपने इलेवन ट्वेल्थ के सिलेबस में कि अगर आपने पैरेलल में लगाया हुआ है तो सबका एरिया सेम हो, यहाँ पे सबकी लेंथ सेम होएगी, एरिया अलग अलग हो सकता है, ठीक है। सिमिलरली जब हम सीरीज में लगा रहे थे तो हम ये अज्यूम करेंगे कि जितनी रॉड लगी हुई है सबका एरिया सेम है, लेंथ सबकी अलग अलग होएगी, ठीक है। तो अपने सिलेबस में हम ऐसे ही करते हैं, इससे ज़्यादा घबराने की ज़रूरत है नहीं, बस ये वाले फॉर्मूले ध्यान रखना। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे आइगेनहाउस जो आपका एक्सपेरिमेंट है उसकी, तो ही यूज दिस एक्सपेरिमेंट जिसमें उसने कहा it is use to compute thermal conductivity of different materials. तो सपोज आपके L one L two are the length of wax melted on the rod, then the ratio of thermal conductivity, इस रिजल्ट को ध्यान रखना, रेशियो ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी आपका डायरेक्ट सवाल आता है कि इन दिस एक्सपेरिमेंट अगर वो ऐसा केस हो तो के वन बाय के टू का आपका रेशियो जो होगा L one square divide by L two square, ये आपका uh, उसका थर्मल कंडक्टिविटी का रेशियो होएगा। In this experiment we observe thermal conductivity, वो आपकी प्रोपोर्शनल है आपके लेंथ के स्क्वायर के uh, इस वाले सिनेरियो में। नाउ एक और एक्सपेरिमेंट है Serle's experiment. It is a method of determination of K. आपका के की जो वैल्यू है, कोएफिशिएंट जो है उसकी वैल्यू पता करने के लिए रॉड का। In this experiment temperature difference theta one theta two is maintained across the rod of length L and area of cross section उसका ए है। और यहाँ पे हमने कहा कि if the thermal conductivity material of the rod is K then amount of heat transmitted वो आपको इस फॉर्मूले से आएगी अपनी। If the temperature of the water at the inlet is Q three and outlet is Q four then amount of heat absorbed by the water is given by Q is equal to, ये आपका एम एस डेल्टा टी की हम यहाँ बात कर रहे हैं, जो हमने uh, कैप जब कैलोरीमेट्री की बात कर रहे थे तो हमने किया था। इन दोनों को जब आप इक्वेट कर देंगे तो इसके बेसिस पे आपकी के की वैल्यू आ जाएगी। इस रिजल्ट को आपको ध्यान रखना है। यूजुअली इस पर बहुत ज़्यादा सवाल बनते नहीं हैं, इसलिए मैं इसको थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ, बट अगर ये सवाल पूछ ले तो आपको ये एक्सपेरिमेंट ध्यान रखना है। और ये रिजल्ट आपने क्या किया है, इस क्यू की वैल्यू और आपने एम एस डेल्टा टी जो है उसको दोनों को इक्वेट कर दिया, उसके बेसिस पे आप के की वैल्यू निकाल रहे हैं बेसिकली। तो यहाँ पे ये काम हो रहा है, ठीक है, बहुत लंबा चौड़ा काम है नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं ग्रोथ ऑफ आइस। यहाँ पे अगर आपकी आइस है, जो आपकी आइस जमती है, बर्फ़ की लेयर आ जाती है आपकी, ठंडे एरियाज में बहुत कॉमन फिनोमिना है कि पानी आपका जमना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे आपका रीज़न क्या है, कन्वेक्शन की वजह से आपका आ, वो आइस वो इंक्रीज, उसकी थिकनेस इंक्रीज होती है। जो याद रखना है आपको वो ये है कि T is proportional to Y square.
यहाँ पे आपका जो टाइम टेकन होएगा, जो हमसे सवाल कभी पूछे भी गए हैं तो इस हिसाब से कि अगर एक महीने में आपकी इतनी लेंथ जमी है, बताओ उससे डबल लेंथ जमने में कितना टाइम लगेगा। तो रेशो का सवाल है, बाकी सारी कहानी ना करके टी और वाई स्क्वायर का रेशो हमसे कभी-कभी पूछा जाता है। बहुत रेयर है सवाल, बट फिर भी कोई पूछ ले तो ये फॉर्मूला ध्यान रखना कि time will be equal to rho L, rho आपकी डेंसिटी, एल लेंथ है, के आपका आ, इसका कोएफिशिएंट है और टी आपका टेम्परेचर है और वाई आपकी थिकनेस है। ठीक है, चलो ना कन्वेक्शन के अगर प्रोसेस को हम देखें थोड़ा सा डिटेल में, तो हम ये कहते हैं कि mode of transfer of heat by means of migration of material, आपके जो पार्टिकल्स हैं वो हीट यहाँ से वहाँ लेके जा रहे हैं, उस मेथड को आप कन्वेक्शन कहते हैं। दो तरह के आपके कन्वेक्शन के मेथड होंगे, एक को कहते हैं हम natural convection. This arises due to the difference of densities. जो आप पानी गर्म कर रहे हैं अपने भगोने में, तो नीचे जो पानी गर्म हुआ है उसकी डेंसिटी कम हो जाएगी और जो आपका ऊपर पानी है जिसका टेम्परेचर रिलेटिवली कम है उसकी डेंसिटी ज़्यादा है, तो ये नीचे वाला पानी ऊपर जाएगा और जिसकी डेंसिटी ज़्यादा है वो पानी नीचे आएगा। ये आपका लिक्विड या फिर आपके फ्लूइड जो है उसमें यहाँ पे नेचुरली एग्जिस्ट करता है। नेक्स्ट मेथड है कन्वेक्शन का, जिसको हम कहते हैं फोर्स कन्वेक्शन। फोर्स कन्वेक्शन है कि if a fluid is forced to move to take up heat from a hot body then the convection process this is called आपका फोर्स कन्वेक्शन। जो आपको रिजल्ट ध्यान रखना है वो ये आपका रिजल्ट है कि Q by T is equal to H A multiplied by आपका टेम्परेचर का डिफरेंस। ना नोटिस करना, पिछली बार जो हम उसकी बात कर रहे थे कंडक्शन की, वहाँ पे एच की जगह आपका ये के मल्टीप्लाइड बाय एल था, यहाँ पे उसकी जगह हम यहाँ पे एच की वैल्यू यूज़ कर रहे हैं। ये आपका कोफिशिएंट ऑफ कन्वेक्शन वो कहलाएगा। H is constant of proportionality called coefficient of आपका कन्वेक्शन कोफिशिएंट या coefficient of convection heat transfer कहते हैं इसको हम। टी आपका टेम्परेचर बॉडी है, टी नॉट आपका एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है। नेक्स्ट मेथड है, इसके ऊपर बहुत सारे सवाल बनते हैं तो इसको ध्यान देना। Next method is called radiation. Process of transfer of heat from one place to another place without heating intervening medium, this is called आपका convection, this called sorry radiation. Precisely it is electromagnetic energy transfer in the form of electromagnetic waves. तो एक्चुअली आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है जो यहाँ से वहाँ तक आपकी हीट लेके जा रही है, उस मेथड से आपका हीट ट्रांसफर होता है। ये आपका वैक्यूम में भी या बिना मीडियम के भी पॉसिबल है। सन की यहाँ पे हीट हमारी रेडिएशन की वजह से आती है और ये आपकी इंफ्रारेड और उसकी वजह से भी होती है। Medium is not required for propagation of this radiation. They produce sensation of warmth in us but we can't see them. Alright, चलो ऑलराइट, ई एम वेव्स की अगेन ई एम वेव वाले सेक्शन में हम बात करते हैं तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो होती है उनकी स्पीड जो होगी, सन की लाइट जो यहाँ तक आ रही है उसकी स्पीड आपकी सी है, which is three into ten to power eight metre per second. उस स्पीड से आपकी ई एम वेव्स ट्रेवल करती हैं। इंटेंसिटी जो है वो आपकी प्रोपोर्शनल होगी वन बाय डी स्क्वायर के। तो अगर आप यहाँ पे आपका सोर्स है और यहाँ पे आपका ऑब्जर्वर है, तो यहाँ तक अगर आपकी इंटेंसिटी जो है यहाँ से यहाँ तक, तो इंटेंसिटी जो है वो प्रोपोर्शनल होगी वन बाय डी स्क्वायर के। पॉइंट सोर्स है वहाँ पे आपकी इंटेंसिटी डी स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी, राइट। रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन ये सारे लॉस फॉलो करती हैं ये सारी चीज़ें। चलो इसको आगे बढ़ाते हैं।
ओके, नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं ना, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके लिए, जिसको हम कहते हैं रिफ्लेक्शन, एब्जॉर्प्शन एंड ट्रांसमिशन। तो कभी भी आपकी लाइट जो है, इसको ऐसे देखना, आपकी लाइट है जैसे ये आपका मीडियम है, ठीक है, और यहाँ पे आपकी लाइट ऐसे आके टकरा रही है, तो ये लाइट जो है यहाँ पे आपकी रिफ्लेक्ट हो सकती है, तो ये लाइट यहाँ से इस मीडियम से आपकी रिफ्लेक्ट हो सकती है, ये यहाँ पे आपकी एब्जॉर्ब हो सकती है और ये यहाँ से आपकी ट्रांसमिट हो सकती है। ये आपके तीनों फिनोमिना है। इन तीनों का जो कोफिशिएंट है उसको आप आर, ए और टी कहते हैं। तो यहाँ पे हम कहेंगे टोटल इंटेंसिटी मान लो आपकी क्यू आ रही थी, क्यू ए आपकी एब्जॉर्ब हो गई, क्यू टी आपकी ट्रांसमिट हो गई और क्यू आर आपकी रिफ्लेक्ट हो गई। अगर इसको क्यू से डिवाइड कर देंगे तो one will be equal to Q A by Q plus Q T by Q plus Q R by Q. तो यानी कि इसको हमने नाम दे दिया ए, तो यानी कि one is equal to A plus R plus T. ये आपकी uh, जो इनका कोफिशिएंट है, जो आपका रेशो होएगा, हीट जितनी एब्जॉर्ब हुई, हीट जितनी टोटल की आपकी यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुई या फिर ट्रांसमिट हुई, उन सब का जो रेशो है उन सब का टोटल आपका वन होएगा। तो R plus A plus T की वैल्यू वन होती है, इस चीज़ को ध्यान रखना। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं आपके एमिटेंस की। तो मोनोक्रोमेटिक एमिटेंस ऑफ और या फिर आपका स्पेक्ट्रल एमिसिव पावर की हम यहाँ बात कर रहे हैं। तो हम ये कहते हैं कि for a given surface it is defined as the radiant energy emitted per second. देखो सबसे पहले तो इस चीज़ को समझना कि आपको अगर ये शर्ट का कलर दिखाई दे रहा है या कोई भी कलर आपको दिखाई देता है, उसके दो रीज़न होते हैं। पहला तो रिफ्लेक्शन, यहाँ पे वाइट लाइट लगी हुई है तो ये शर्ट जो है ग्रीन कलर या वाला दिख रहा होगा आपको, वाइट दिख रहा है, ब्राउन दिख रहा है। अगर इसी का कलर लाइट का चेंज कर दें तो यही कलर्स आपको डिफरेंट दिखाई देंगे। तो हम कहते हैं उसका रीज़न रिफ्लेक्शन है। अभी इसी कमरे में अंधेरा हो जाए, बिल्कुल गोप अंधेरा, आपको जो दिखाई देगा वो बिल्कुल डार्क ब्लैकनेस, कोई अंधेरा कुछ दिखाई नहीं देगा। उस केस में रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा। लेकिन अगर यहाँ पे मान लो रॉड है, रॉड का आपको रेड हॉट रॉड है मान लो, तो इसका कलर आपको दिखाई देने का रीज़न रिफ्लेक्शन नहीं होगा, वो उसका अपना हीट जो एमिट कर रहा है वो आपका एमिटेंस है, उसकी वजह से आपको रेड हॉट दिखाई देगी। अभी मान लो ब्लैक कलर की रॉड है, इसी को मैं आग में भट्टी में भून दूँ तो ये आपकी मान लो रेड कलर की हो गई, तो रेड दिखने का रीज़न जो है ब्लैक अभी दिख रहा है रिफ्लेक्शन की वजह से, रेड उस टाइम पे दिखेगा आपको इसकी अपनी एमिटेंस की वजह से। वो एमिटेंस हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं, स्पेक्ट्रल एमिसिव पावर जो है उसको आप लिखते हैं energy per unit area per unit time divided by wavelength. इसको आप ई लैम्डा कहते हैं। यूनिट इसकी हो जाएगी जूल मीटर स्क्वायर सेकेंड और आपका लैम्डा है उसके लिए आप एंगस्ट्रॉम लिखेंगे या फिर इसको मीटर में आप कन्वर्ट करेंगे डायमेंशंस के लिए। राइट, नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं आपकी टोटल एमिटेंस और total emissive power. Total emissive power की जब हम बात करते हैं तो उसको हम एक लैम्डा के लिए तो हमने ई लैम्डा डिफाइन कर लिया, सारी जितनी लैम्डा निकल रही है उसी में आपका कलर है, तो जो उसका एमिशन हो रहा है वो एमिशन, देखो कोई चीज़ ऐसे समझना है कि आपको ग्रीन कलर के, जैसे आप यहाँ से खड़े होकर पेड़ देख रहे हो, उस पेड़ की अगर आप फोटो खींच के उस अच्छी उससे कैमरे से आपने फोटो खींची है, उसी में आपको ग्रीन का सिर्फ एक एग्जैक्ट एक कलर नहीं दिखेगा। कुछ चीज़ आपको उसी पेड़ में लाइट ग्रीन दिखेगी, कुछ डार्क ग्रीन दिखेगी, कुछ ज़्यादा डार्कर, कुछ ज़्यादा लाइटर। वो वाली जो चीज़ है जो नेचर में एग्जिस्ट करती है, तो आपकी एमिशन अगर किसी एक चीज़ से हो रहा है, गैस जब आप जलाते हैं तो वहाँ से जो हीट निकल रही है वो सिर्फ एक वेवलेंथ या एक कलर की नहीं होती है, उसके नियर बाय ऑरेंज भी अगर वो लाइट है, ब्लू भी वो लाइट है, उसी के नियर बाय आपके बहुत सारे और लैम्डास होंगे, बहुत सारी और फ्रीक्वेंसी होंगी, उनकी आपको सारी एक साथ वो दिखेगी। तो टोटल एमिसिव पावर के लिए हम इसको इंटीग्रेट करते हैं। Now this is called total emission power, ये वो कहलाती है। यूनिट इसकी आपकी आपको जूल पर मीटर स्क्वायर पर सेकेंड ये इसकी यूनिट हो जाएगी और ये आपके इसके डायमेंशंस हैं। नाउ यहाँ पे हम कहते हैं एब्जॉर्प्शन और या फिर absorptive power. Absorptive power it is defined as the ratio of amount of energy absorbed in a certain time to the total वो जो है, तो इसको आप ए लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं। और यहाँ पे टोटल एब्जॉर्प्शन जो है उसको आप फिर इंटीग्रेट कर देते हैं, तो जो आपने एब्जॉर्ब किया है उसको आपने एब्जॉर्प्शन पावर कहा है, टोटल के लिए आप फिर इसको इंटीग्रेट कर देंगे। नाउ एमिसिविटी जो है ये बड़ा इंटरेस्टिंग आपका कॉन्सेप्ट है। अभी हमने बात की थी ए, आर और टी की। ए क्या है कि कितनी आपने रेशो क्या है कि जो लाइट गिरी उसका कितना एब्जॉर्ब किया, आर क्या है कितना परसेंट उसका रिफ्लेक्ट किया या कितना फ्रैक्शन रिफ्लेक्ट किया, टी क्या है कितना ट्रांसमिट किया। एमिसिविटी है वो ये बताता है कि कितना आप एमिट कर रहे हैं। और कंपेयर हम करते हैं हर किसी बॉडी का एमिशन जो है उसको हम कंपेयर करते हैं ब्लैक बॉडी से। ब्लैक बॉडी का एमिशन हम ऑलराइट इसको भी बात करते हैं, इन दोनों का जो रेशो होता है उसको आप ई कहते हैं, ठीक है। E is equal to one R, तो ये ब्लैक बॉडी के लिए हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं कि उसका एमिशन जो है वो आपका वन है। By the way black body का एब्जॉर्प्शन भी वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ब्लैक बॉडी का एब्जॉर्प्शन और ब्लैक बॉडी का एमिशन दोनों वन होएगा। ओके, अब मूविंग फॉरवर्ड हम कहते हैं perfectly black body. Perfect black body is defined the that which absorbs completely, जितने रेडिएशन उसके ऊपर पड़े सारे उसने एब्जॉर्ब कर लिए, कुछ रिफ्लेक्ट नहीं हुआ, कुछ ट्रांसमिट नहीं हुआ, उस बॉडी को आप कहते हैं वो परफेक्ट ब्लैक बॉडी है। A perfect black body neither reflects nor transmits any radiation, therefore absorption जो है इसका यूनिट हो जाएगा। तो इस केस में आपका टी जीरो, आर जीरो और ए की वैल्यू आपकी वन हो जाएगी। We know that colour of a opaque body is the colour of light reflected by it, as black body reflects light, ये बात कर ली हमने। When is heated to a sort light, अगर हम यहाँ पे किसी एक बॉडी को आपको गर्म करते हैं तो जितनी लाइट उसके ऊपर आ रही थी वो तो उसने सारी एब्जॉर्ब कर ली, और लेकिन उसका गर्म करने की वजह से अपना एमिशन हो सकता है, इस चीज़ को ध्यान रखना।
है ना। चलो, उसके बाद यहाँ पे ब्लैक बॉडी बनाने की हमने बहुत सारी फाइट मारी, तो फेरियस केम अप विद पहले थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट था, ठीक है, कि भाई ब्लैक बॉडी होती है जो सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेगा, कुछ भी, तो इसका मतलब है कि ब्लैक बॉडी अगर है तो हमें दिखाई नहीं देगी, फॉर द सिंपल रीज़न जितनी लाइट पड़ी उसने सब एब्जॉर्ब कर ली, ठीक है। ले और यहाँ पे इसको हमने कहा कि इसको बना कैसे सकते हैं, तो Fermi created this kind of system कि जहाँ पे आपकी लाइट आ रही है और उसके बाद आपकी वो लाइट अंदर अंदर घूम के वी आर मेकिंग श्योर कि everything will get absorb inside और यहाँ पे आपकी कोई भी लाइट बाहर नहीं आई। If that is the case technically ये वाली बॉडी आपकी ब्लैक बॉडी हो गई, ठीक है। तो Fermi was a scientist and he created this, ठीक है। आ, ये आपकी इसकी कहानी हो गई। तो सारी बॉडी इसने यहाँ पे थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, कुछ इसमें काम नहीं है, सो उसको करेंगे, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखना है यहाँ पे, आ, एक ब्लैक बॉडी है उसको अगर हम गर्म करें तो ये वो कहते हैं कि ब्लैक बॉडी हमेशा ब्लैक होनी चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है। ब्लैक बॉडी गोरी भी हो सकती है, नीली पीली काली, हर कलर की हो सकती है, फॉर द सिंपल रीज़न कि आपका रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है लेकिन उसका अपना एमिशन होएगा। Stephen Hawking works worked a lot in this area कि वहाँ पे आपका जो रिफ्लेक्शन है वो नहीं हुआ मान लो, लेकिन अपने टेम्परेचर की वजह से वहाँ पे आपका आ, हो सकता है एमिशन हो रहा हो, तो उस एमिशन की वजह से हो सकता है कुछ कलर हो उसका। So it is not required कि black body should be black. And now इसके बाद बात करते हैं Prevost theory of heat exchange. तो प्रीवो प्रीवो प्रीवोट जो है he gave his theory for heat exchange. He said exchange of energy along various body takes place via radiation. If the amount of radiation absorbed by a body is greater than uh, emitted by it, uh, then temperature of the body increases and it appears hotter. तो जितनी आपकी अमाउंट ऑफ रेडिएशन एब्जॉर्ब्ड है वो आपकी ज़्यादा है उसके एमिशन से, तो बॉडी का टेम्परेचर यहाँ पे इंक्रीज होएगा। If amount of radiation absorbed by body is less than the emitted, then body appears colder. तो जो आपका एमिशन हो रहा है उससे अगर एब्जॉर्प्शन ज़्यादा है या फिर जो एमिशन हो रहा है उससे एब्जॉर्प्शन अगर कम है, वो डिटरमाइन करेगा कि वो अपेरेंटली वो हॉट बॉडी होगी या cold body. Amount of radiation absorb by body is equal to the emitted by the body. अगर हम रूम टेम्परेचर पे यहाँ पे बात करें तो इस वक्त मेरी बॉडी जितना हीट एब्जॉर्ब कर रही है उतना ही ये हीट एमिट कर रही है, उन दोनों की वैल्यू बराबर है यहाँ पे, तभी मेरी बॉडी का और एनवायरनमेंट का टेम्परेचर यहाँ पे आपका सेम होएगा, ठीक है। At absolute zero temperature this law is not applicable because at this temperature heat exchange among various body ceases. Zero kelvin पे हम कहते हैं भाई हीट एक्सचेंज नहीं हो रहा है यहाँ पे अपना। Alright, Kirchhoff gave his law, कहता है ratio of emissive power to the absorptive power is same for all surfaces at the same temperature and is it is equal to the emissive power of a perfectly black body. If A practical and E practical या जो आपका एब्जॉर्प्टिव पावर है एमिसिव पावर है इसको रिप्रेजेंट करते हैं तो उसको हम देते हैं कि ई प्रैक्टिकल divided by A practical will be equal to E black body divided by आपका A black body. If emissive power and absorptive power are consider for a particular wavelength, तो हम यहाँ पे कहते हैं कि E lambda by A lambda will be equal to E lambda of a black body. Now since E lambda black body is constant at a given temperature, according to this law, if surface is a good absorber of a particular wavelength, it is a good emitter of that wavelength. इसीलिए हम कहते हैं कि जो आपके गुड ऑब्जॉर्वर हैं वही आपके गुड एमिटर भी होंगे। तो जितनी ज़्यादा एब्जॉर्ब करेंगे उतना ज़्यादा एमिट करेंगे, हम ऐसा कहते हैं। बैड एब्जॉर्बर्स जो हैं वो आपके बैड एमिटर भी होंगे। राइट। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं आपके ब्लैक बॉडी के एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन की। तो हम ये कहते हैं यहाँ पे कि at a given temperature energy is not uniformly distributed. तो एक टेम्परेचर पे जो आपकी एनर्जी एमिट हो रही है वो किसी एक वेवलेंथ की इज नॉट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, वो किसी एक वेवलेंथ पे नहीं होगी, उसके अड़ोसी पड़ोसी वाली और वेवलेंथ भी होंगी। At a given temperature intensity of heat radiation increases with wavelength, reaches a maximum at a particular wavelength and with further uh, increases in the wavelength it decreases. ये आपका ग्राफ इस तरह का बनाई आपने को ऐसा बनता है। इस ग्राफ के ऊपर सवाल पूछे जाते हैं तो इसको अच्छे से समझना। यहाँ पे हम ये रिलेशन देते हैं, इसके ऊपर आपके सवाल आते हैं, हिस्टोरिकली काफ़ी सवाल पूछे हुए हैं, विच इज कॉल्ड, इसको वीन्स लॉ कहते हैं। Delta M multiplied by T will be equal to constant. तो यहाँ पे जैसे जैसे हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे, इसको ऐसे देखना कि ये आपका टी वन पे है, ये टी टू पे है और ये आपका टी थ्री टेम्परेचर पे ये है। तो जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे ये आपका लेफ्ट शिफ्ट यहाँ पे आता है, इसको लेफ्ट शिफ्ट बोलते हैं। आपका लैम्डा जो है उसकी वैल्यू जिस पे आपकी मैक्सिमम पावर आ रही है, ठीक है, वो आपका लैम्डा शिफ्ट इस तरफ से हो जाता है और lambda M multiplied by T इसकी वैल्यू आपकी कांस्टेंट होती है, इस चीज़ को ध्यान रखना। नेक्स्ट हम यहाँ बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी, इसी चीज़ की आगे बात बढ़ाते हैं तो कहते हैं for all the wavelength, for all wavelengths and increase in temperature causes increase in intensity. Area under the curve, इस ई लैम्डा और लैम्डा का जो आपका एरिया है वो आपको टोटल uh, यहाँ पे देगा, represent total intensity of radiation at a particular temperature, ठीक है, और वो आपकी T to the power four के प्रोपोर्शनल होती है, इस चीज़ को ध्यान रखना। It is found to be directly proportional to the fourth power of absolute temperature, alright. और इसका अगर हम ग्राफ बनवाएं, this called Wien's displacement law. तो हमने अभी जो बात की थी कि आपका लेफ्ट शिफ्ट होता है, तो this called Wien's displacement law. और यहाँ पे हम कहते हैं आपका लैम्डा एम जो है वो टी के लैम्डा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होएगा, इन दोनों का प्रोडक्ट जो आता है वो बी कहलाता है आपका, और इसकी वैल्यू कांस्टेंट होती है। और इनका लैम्डा और इसका ग्राफ बनाएंगे आप तो ये आपका हाइपरबोलिक ग्राफ ऐसे ही ग्राफ बनेगा लैम्डा और टी का वेरिएशन का। इन दोनों का लॉग का ग्राफ अगर कोई पूछ ले तो ऑफकोर्स इसका लॉग लेंगे तो स्ट्रेट लाइन आएगा विद अ नेगेटिव स्लोप, राइट।
चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, कहानी आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे हम कहते हैं स्टीफन्स लॉ। स्टीफन्स लॉ ये कहता है कि आपका according to it radiant energy emitted by a perfectly uh, black body per unit area per unit second uh, is directly proportional to fourth power of absolute temperature। और हम ये कहते हैं कि E जो है that is equal to sigma T to the power four. तो जितनी पावर एमिट हो रही है वो टेम्परेचर के फोर्थ पावर के आपके uh, उस पर डिपेंड करती है। uh, उसके बाद ये सिग्मा की जो वैल्यू आती है, Stefan calculated this value 5.67 multiplied by ten to the power minus eight, ये आपकी सिग्मा की वैल्यू होगी। क्यू इज़ द एनर्जी जो वो आपकी रेडिएट हो रही है उसकी जो टोटल वैल्यू आएगी ना, इसी को जो ई था uh, इसी को यहाँ ध्यान देना, हमने यहाँ पे ई इसमें इंक्लूड किया है। Now this E is actually आपकी एमिसिविटी है ऑफ दैट बॉडी. अगर तो ब्लैक बॉडी है तो इसकी वैल्यू वन होएगी, बट अगर ह्यूमन बॉडी है या कोई भी और बॉडी जिसकी हम बात कर रहे हैं उनकी ई की वैल्यू वन नहीं होती है, तो उस केस में ये ई से आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे और उसकी वजह से ये आपका फाइनल लॉ बन जाता है कि ई कैपिटल ई जो है आपका that will be equal to E multiplied by sigma और आपके टेम्परेचर की फोर्थ पावर का डिफरेंस, और टी नॉट आपका यहाँ पे एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है। नाउ इसी को आगे वो बात करते हैं कूलिंग बाय रेडिएशन की अगर हम बात करेंगे तो हम ये कहते हैं कि हीट जो आपकी अभी जो हम देख रहे थे, हीट का जो रेट आएगा आपका वो ये वैल्यू होएगी, और इसी को जब आप इक्वेट कर देते हैं एम एस डेल्टा टी से या एम सी डेल्टा टी वाले उस कहानी से, तो ये आपका फॉर्मूला आ जाता है। इस फॉर्मूला को ध्यान रखना, आ, ये ये आपका फाइनल वो बन जाएगा कि D T by D T आपका टेम्परेचर कैसे चेंज हो रहा है वो ये वाली वैल्यू आएगी। ठीक है, यहाँ पे सी आपकी specific heat of that material है। चलो नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं अपने न्यूटन लॉज ऑफ कूलिंग की। ये इसके ऊपर सवाल आपसे नीट में पूछे गए हैं। क्वेश्चन ये कहता है कि Newton laws of cooling in case of cooling by radiation the temperature of body, उसमें दोनों के बीच अगर आपकी जैसे चाय आती है, आप रूम में बैठे हैं, आपकी मदर कहती है कि बेटा चाय पी ले ठंडी हो जाएगी, तो आपके रूम का जो टेम्परेचर है और जो आपके चाय का टेम्परेचर है उन दोनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। वहाँ पे Newton average law of cooling apply करता है। सेम अगर आपकी कोल्ड कॉफ़ी आई है मान लो, वो गर्म हो जाती है, ठीक है, और हम कहते हैं चाय ठंडी हो गई, कॉफ़ी गर्म हो गई, कोल्ड कॉफ़ी गर्म हो गई, तो वहाँ पे जो हम यूज़ कर आ, उन सिनेरियो में हम ये यूज़ कर सकते हैं आपको ये पता करने के लिए कि आपका टेम्परेचर एक से दूसरे में पहुँचने के लिए कितना टाइम लगेगा। तो यहाँ पे रेशो के सवाल अक्सर हमसे पूछे जाते हैं, मुश्किल नहीं है, पर ये लॉ ध्यान रखना। Theta one minus theta two will be equal to theta one plus theta two minus यहाँ पे थीटा नॉट आपका एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है, इसको आपने टी से डिवाइड किया, इसको टू से डिवाइड किया, ये आपका न्यूटन का एवरेज लॉ है। ठीक है, थीटा वन और थीटा टू आपके टेम्परेचर्स है। अगर आपका थीटा वन से थीटा टू टेम्परेचर जा रहा है यहाँ माइनस करेंगे यहाँ प्लस करेंगे, ये थीटा नॉट आपके एनवायरनमेंट का टेम्परेचर है, ठीक है। तो ये वाला जो रिजल्ट है ये आप ध्यान रखना। और यहाँ पे इसका अगर हम ग्राफ बनाएंगे तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा कि आपका टेम्परेचर है और ये टी टाइम है, तो ये आपका एनवायरनमेंट के इवेंचुअली जो आपकी चाय है, अगर आपने कमरे का टेम्परेचर मान लो 20 डिग्री रखा हुआ है, चाय आई थी 80 डिग्री पे, वो जब ठंडी होएगी तो ठंडी होके 20 डिग्री ही पहुंचेगी, इवेंचुअली उसको टाइम लगेगा, पर वो 20 से कम नहीं पहुंच सकती। फॉर द सिंपल रीज़न कि एनवायरनमेंट का टेम्परेचर 20 है, 20 से ठंडी नहीं होएगी वो। उस टेम्परेचर पर इन्फानाइट टाइम या फिर जो भी ये टाइम आपको निकालना होएगा उसके बेसिस पे हम डिटरमाइन करेंगे। एवरेज लॉ ऑफ कूलिंग है तो ऑफकोर्स इन्फानाइट की बात तो नहीं करेंगे, पर लगभग उस टेम्परेचर में, और यहाँ पे आपका टेम्परेचर का डिफरेंस जो है बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 20 30 40 50 तक तो ठीक है, इससे ज़्यादा अगर टेम्परेचर डिफरेंस हुआ तो ये आपका न्यूटन का एवरेज लॉ ऑफ कूलिंग जो है ये आपका काम नहीं करेगा। इस लॉ को ध्यान रखना, इस लॉ में कई बार सवाल पूछे जाते हैं। ऑलराइट, अब इसके ऊपर सवाल सॉल्व करते हैं। Question says the heat flux of 4000 joule per second is to be passed through a copper rod of length इतना 10 centimeter, area of cross section 100 centimeter square दिया हुआ है। थर्मल कंडक्टिविटी ऑफ कॉपर भी अपने को दी हुई है 400 watt per meter degree centigrade. Two ends of this rod must be kept at a temperature difference of, तो हमें यहाँ बताना है कि टेम्परेचर दोनों की टेम्परेचर डिफरेंस कितना होना चाहिए। सिंपल सवाल है, इसको आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं। ये अभी हमने पढ़ा था कि Q इज इक्वल टू हमने लिखा था K A delta T divided by L, ये आपकी हीट ट्रांसफ़र की इक्वेशन लिखते हैं। यहाँ पे मैं बाकी सारा डेटा दे रखा है, डेल्टा टी की वैल्यू बतानी है, तो यानी कि हम लिख सकते हैं delta T will be equal to Q multiplied by L divided by K A. बस यहाँ वैल्यू डाल देते हैं। Q जो है आपकी वो दी हुई है, हीट फ्लक्स है आपका four thousand, four thousand multiplied by length है, लेंथ जो है अपने को दी हुई है टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर को आप लिख दें ten to the power minus one metre में हमने कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। और उसके बाद आपको दिया हुआ है के थर्मल कंडक्टिविटी, इसकी वैल्यू हमें दी है four hundred multiplied by area दिया हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर, तो आप इसको लिख दें hundred multiplied by ten to the power minus four, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये तो बना आपका फोर हंड्रेड, ऊपर बना फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड का हंड्रेड इससे कैंसिल हो गया, ये आपका बचा फोर, फोर इससे कैंसिल हो गया, टेन टू द पावर ऊपर चला गया, तो ये ten to the power four divide by hundred बचा, यानी कि हंड्रेड टेम्परेचर डिफरेंस, यानी कि option C, that would be our final right answer. So option C would be the correct choice. Next question, question says, अपना सवाल है, कहता है there are three thermometers, one in contact with skin of the man, other in between the vest and the shirt, and third between the shirt and the coat. Reading of the thermometers are 30, 25 and 22 respectively. तीनों के आपको टेम्परेचर की रीडिंग दे रखी है। If the vest and shirts are of the same thickness, ratio of their thermal conductivity क्या होगा? और ये चार ऑप्शन दे रखे हैं ना। सिंपल सवाल है, पढ़ने में बहुत लंबा चौड़ा लगता है, पर सवाल सिंपल है। सिनेरियो ये है कि आपकी एक, दो और ये ऐसे करके तीन चीज़ें दी हुई हैं। तो ये आपकी आ, पहले दिया है, आ, ये आपकी स्किन कह लीजिए, यहाँ पे आपका टेम्परेचर जो है वो थर्टी डिग्री है, और उसके बाद ये आपकी एक लेयर है, ये लेयर हो गया आपकी वेस्ट की लेयर। इसके बाद यहाँ पे आपका वेस्ट का जो टेम्परेचर है वो आपको ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है। उसके बाद ये दूसरी लेयर है, इसका टेम्परेचर आपको यहाँ पे ट्वेंटी टू दिया हुआ है, ये आपकी कोट की ये लेयर है। और यहाँ पे हमें दिया हुआ है इनकी लेंथ सेम है, इसकी लेंथ, इसकी लेंथ और इसकी लेंथ ये आपकी सेम है। हमें यहाँ पे बताना है कि इनकी जो थर्मल कंडक्टिविटी है उसका रेशो क्या होएगा। नाउ हीट जो यहाँ पे फ्लो कर रही है वो हीट उसको आप लिखेंगे Q will be equal to K A delta temperature T divided by L. Now इस केस में हीट का जो फ्लो है वो आपका सेम है, तीनों यहाँ से यहाँ वो आपके हीट सेम फ्लो कर रही है आपकी यहाँ से वहाँ तक। नाउ इस केस में this is what we can write, हम इसको लिख सकते हैं कि के पहले वाले को वेस्ट कह लेते हैं, K west multiplied by area west, area west V लिख लेते हैं इसको, मल्टीप्लाइड बाय टेम्परेचर डिफरेंस जो है उसका पहला T one divided by length of vest will be equal to, इसको आप लिखेंगे के, इसके बीच में जो आएगा आपका, और इसको आप लिखोगे के, नेक्स्ट ये आ जाएगा आपका शर्ट मल्टीप्लाइड बाय ये मल्टीप्लाइड बाय डेल्टा टी टू कह लें इसको, और डिवाइडेड बाय ये आपकी लेंथ हुई आ जाएगी, ठीक है। सो इस केस में आपका क्योंकि एरिया सेम दे रखा है अपने को इस सवाल में, कहाँ गया, हाँ ये रहा। तो इस केस में आपको एरिया, ऑलराइट, तो इस केस में ये दे रखा है लेंथ आपकी सेम दे रखी है, तो इसका मतलब है के वेस्ट डिवाइडेड बाय जो आपका डेल्टा के एस जो है उसकी वैल्यू हो जाएगी delta T two divided by delta T one. Delta two देखेंगे तो ये इन दोनों का रेशो आ जाएगा, सो ये हो गया आपका twenty five minus twenty two divided by इन दोनों का जो रेशो आएगा, इन दोनों का difference that will be equal to thirty minus twenty five, so that will be equal to three by five. So इन दोनों की कंडक्टिविटी का रेशो थ्री बाय फाइव हो जाएगा। हेंस आपका ऑप्शन नंबर डी, आपका ऑप्शन डी जो है three is to five, that would be the correct choice. Next question, question says if transmittive, uh, transmission power of a surface is one by six and reflective power is one by three, then absorptive power क्या होएगी? और ये चार ऑप्शन दे रखे हैं ना, सिंपल सवाल है। आ, हमने को पता है A plus R plus T उसकी वैल्यू वन होती है। यहाँ पे ट्रांसमिशन पावर है वो आपको वन बाय सिक्स दी हुई है और रिफ्लेक्टिव पावर जो है वो आपको वन बाय थ्री दी हुई है। ए की वैल्यू बतानी है तो इसको उधर ले आते हैं। So A will be equal to one minus one by three minus one by six. Now इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम सिक्स आएगा, ये हो गया आपका six minus two minus one, तो इसकी वैल्यू हो गई आपकी थ्री बाय सिक्स, यानी कि one by two will be my final answer. So option B one by two, ये आपके एब्जॉर्प्शन का रेशो हो जाएगा, ये उसकी एब्जॉर्प्टिव पावर कहलाती है। ए की वैल्यू वन बाय टू आ जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन जेईई मेंस में सवाल पूछा गया था। क्वेश्चन से the plots of intensity versus wavelength of three black bodies at temperature T one, T two, T three respectively are shown. Temperature are such that, और ये चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। नाउ ये बात अपने को पता है वीन डिस्प्लेसमेंट लॉ से लैम्डा जो है मैक्सिमम जिस पे आपकी इंटेंसिटी आएगी वो आपका टेम्परेचर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अब अगर यहाँ लैम्डा देखेंगे तो ये आपका लैम्डा वन हो गया, ये आपका लैम्डा टू हो गया और ये आपका लैम्डा थ्री हो गया, ठीक है। तो ये आपका लैम्डा थ्री है। नाउ इस केस में लैम्डा वन की वैल्यू जो है वो सबसे कम है, यानी कि इसका टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होएगा। दैट मीन्स आपका टी वन जो है वो बाकी दोनों से ज़्यादा होएगा। लैम्डा टू है वो उसके बाद है, तो दैट मीन्स आपका टी टू आएगा, उसके बाद आपका टी थ्री आएगा। That will be our final answer. So based on this हम कह सकते हैं T one, T two, T three, option A that would be the correct choice.